हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं इस यूट्यूब चैनल का video tutorial series master class software engineering and programming languages. अभी हम चैप्टर थ्री के टॉपिक फाइव में हैं। चैप्टर थ्री है हमारा software engineering phases and topic five हम चला रहे हैं कि सिस्टम डिज़ाइन मेथड्स है, कौन कौन सी मेथड्स अवेलेबल हैं और कौन कौन सी हम मेथड्स पे काम करते हैं, और जो लेटेस्ट मेथड्स हैं हम उन पे ही हम उस पे वर्कआउट करेंगे, इस टॉपिक में समझेंगे। अभी हमारा सिस्टम डिज़ाइन फेज हम स्टार्ट कर चुके हैं। एस आर एस वाले हमारे टॉपिक्स जो है, लास्ट टॉपिक फोर टॉपिक्स जो थे वो एस आर एस के लिए थे। अब ये टॉपिक फाइव है System Design Method. एक मेथड होती है Plug n Play, हम उस मेथड को इसमें आ, समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि नाम में ही मेंशन है Plug n Play, तो क्या होगा Plug n Play में? Plug n Play इसमें क्या होता है Plug n Play के अंदर कि जो हमारे पास जो कोड है, हम रीयूज ऑफ कोड होता है, कंसेप्ट होता है कोड रीयूज। मीन्स हमने जो ऑलरेडी जो हमारे पास कोड लिखे हुए हैं हम उसको सिर्फ कॉल कर रहे हैं। मीन्स हम पैरामीटर पास कर रहे हैं, पैरामीटर पास करेंगे। मीन्स जैसा कि आपने अभी तक जो थोड़ी बहुत कोडिंग अगर आपने पढ़ी हो तो आपने देखा होगा हम लिखते हैं फंक्शंस कॉल करते हैं और पैरामीटर पास करते हैं, variable A, variable B, variable C, so on. और उस फंक्शंस के अंदर उस फंक्शंस में या तो वॉइड होगा या कोई रिटर्न वैल्यू कर रहा होगा। लेकिन Plug n Play के अंदर वॉइड वाला की कोई कंसेप्ट नहीं होता, ऑलवेज रिटर्न वैल्यू करता है वो। मीन्स कोड रीयूज का सिंपल सा कंसेप्ट है कि जो भी हमारा कोड जो हम लिख रहे हैं उसको हम बार बार रिकॉल कर रहे हैं, बार बार हम रिकॉल कर रहे हैं। तो Plug n Play भी सेम चीज़ है। हमारे पास एक कोड लाइब्रेरी होगी, कोड कोड लाइब्रेरी होगी जिसमें मल्टीपल कोड्स ऑलरेडी पहले से लिखे होंगे। फॉर एग्जांपल किस किस तरह के लाइब्रेरी हो सकती है, जैसे टेबल इंसर्ट की अगर insert row insert row in table हमने एक फंक्शन बना लिया, ठीक है। अब इसमें हो सकता है टीबीएल नेम वेरिएबल हो, टीबीएल नेम और कॉलम्स का कॉलम्स का ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। हमने ये ले लिया, तो ये फंक्शन है।
अब इंसर्ट रो कमांड का ऑलरेडी बहुत सारी जगह पे इंसर्ट रो इन टेबल में ये हम कमांड कई बार कॉल कर रहे होंगे, बहुत सारे डेटाबेस में हम कॉल कर रहे होंगे। इसी तरीके से functions update row in table करके एक फंक्शन हो सकता है, अपडेट टेबल रो फंक्शन हो सकता है, अल्टर टेबल हो सकता है, है ना। तो अब हम क्या कर रहे हैं, इस फंक्शंस को हम बार-बार कॉल करेंगे। टेबल नेम लिखा हुआ है मीन्स हम इसको, अ, जब भी हमें टेबल में कोई इंसर्ट करना होगा, हमारे पास जितने भी टेबल्स होंगे, 100 हों, 10 हों, 15 हों, 20 हों, 50 हों, लाखों हों, उन टेबल में जब भी हम इंसर्ट कमांड का हम जब को हम जब भी हमें इंसर्ट टेबल दबानी होगी, मतलब फंक्शन, हमने ये फॉर्म्स बना लिए जिसमें यूजर इनपुट्स कर रहा है और सबमिट बटन पे सबमिट बटन पे हमने इसका वैलिडेशन फंक्शन कॉल करा। वैलिडेशन का भी ऐसे एक फंक्शन होगा, वैलिडेशन फंक्शन कॉल कर लिया। जब इफ वैलिडेशन फंक्शन है ना रिटर्न ट्रू देता है, इफ ट्रू तो हमने same insert row in table function call कर लिया। Means insert table row, insert row in table और टेबल का नाम दे दिया फॉर एग्जांपल टेबल 1, TBL 1 और कॉलम्स का ऑब्जेक्ट। मीन्स जितने भी इनपुट्स होंगे हम उसका पहले कॉलम्स ऑब्जेक्ट बनाएंगे और कॉलम्स ऑब्जेक्ट को हम पास कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। अब जितनी बार भी इंसर्ट कमांड हमारी चल रही होगी हम उसको सेम फंक्शंस को हम कॉल करेंगे, जस्ट उस सेम फंक्शंस को कॉल कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर इंसर्ट टेबल में यहाँ पर लिखा होगा कॉलम ऑब्जेक्ट से पहले वो इंसर्ट कमांड बनाएगा, मतलब variable, variable SQL is equal to insert command बनाएगा, इंसर्ट इनटू, इंसर्ट इनटू ये टेबल नेम पैरामीटर जो यहाँ पर आ रहा है, table name, TBL name, TBL name, फिर इंसर्ट इनटू, फिर कॉलम ऑब्जेक्ट्स को हम यहाँ पर ईच कर लेंगे, ईच कॉलम ऑब्जेक्ट, यहाँ पर जितने भी कॉलम ऑब्जेक्ट आ रहे हैं वो कॉलम ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पर ईच कर रहे हैं, कॉलम ऑब्जेक्ट को ईच कर रहे हैं। ऑटोमेटिक जो भी कॉलम ऑब्जेक्ट हमने यहाँ से पास किया होगा वो कॉलम ऑब्जेक्ट आ जाएगा। प्लस फिर उसी कॉलम ऑब्जेक्ट के साथ है ना एक कॉलम ऑब्जेक्ट में कॉलम नेम हो जाता है और एक वैल्यू हो जाती है, नेम, टेक्स्ट नेम और, अ, वैल्यू। तो अब वो कॉलम ऑब्जेक्ट में हमने है ना नेम को ट्रेस कर लिया, प्लस फिर उसके बाद हमने वैल्यूज लिखा, यहाँ पर वैल्यूज लिखा, ब्रैकेट ओपन करा, क्लोज करा और यहाँ पर हमने उसकी वैल्यूज को ट्रेस कर दिया, वैल्यूज को ट्रेस कर दिया, सेमी कॉलन लगा दिया और खत्म। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर कोडिंग लिख दी using connection execute command, this execute command, ठीक है। एज वेल एज हमने इसी में है ना एक रिटर्न बना लिया कि जो भी जो रिटर्न आईडी।
ठीक है, रिटर्न आईडी। तो यहाँ पर आईडी को हमने रिटर्न कर दिया, रिटर्न आईडी, ठीक है। एज वेल एज हमने यहाँ पर इसमें एरर की है ना गुंजाइश हो सकती है, तो हमने ट्राई कैच ब्लॉक बना लिया, ट्राई कैच ब्लॉक बना लिया, और कैच में अगर कोई एरर आती है तो रिटर्न, रिटर्न में हमने है ना दे दिया भाई फेल, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम फंक्शंस को कॉल करना है तो उस फंक्शंस पे सबमिट बटन पे हमने जब फंक्शंस को कॉल करा तो यहाँ पर हमने ले लिया कि if not equal to fail, not equal to मतलब जो हमने ये फंक्शंस कॉल करा इसका डी जो भी डेटा वैल्यू आ रहा है वो नॉट इक्वल टू फेल हो तो success error success message drop कर दे, एल्स, एल्स अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एरर हैंडलिंग करनी है। अगर हमारा फेल हुआ है मतलब डेटाबेस इनपुट्स नहीं हुआ, वो हमारा रो इंसर्ट नहीं हुई, या तो हम एरर हैंडलिंग यहीं पर कर देंगे कि सेम फंक्शंस को सेम वैल्यूज के साथ फिर से कॉल कर दें यहाँ पर। अगर डेटाबेस रो इंसर्ट फेल होता है, कोई और एरर होती है, यहाँ पर हम कैशिंग कैश बना सकते हैं कि भाई टेबल एग्जिस्ट ही ना हो, तो टेबल एग्जिस्ट की हम कर सकते हैं कि टेबल बना दे भाई, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने कैश एरर कर दी। अब इस तरीके से हमारे पास कई सारे फंक्शंस हो सकते हैं, कई सारे फंक्शंस हो सकते हैं। अब हमने ये फंक्शन बना लिया, अब हमें जब भी अब कमिंग प्रोजेक्ट्स में इंसर्ट रो इन टेबल की कमांड के लिए जब भी हमें कोई रो इंसर्ट करनी होगी टेबल में, तो हम इस फंक्शंस को बार बार डिजाइन नहीं करेंगे, हम उस फंक्शंस को कॉल करेंगे। ये तो एक सिंपल सा एक एग्जांपल है। ऐसे हम लाइब्रेरी बना लेंगे, मतलब बहुत सारे हमारे पास ऑलरेडी प्री डिफाइंड डेटाबेस में प्री डिफाइंड फंक्शंस अवेलेबल होंगे, ठीक है। ऑलरेडी उस प्री डिफाइंड हमारे पास फंक्शंस अवेलेबल होंगे। मींस हमने यहाँ पर जीयूआई बनाया, इनपुट बॉक्स बनाया, उस सबमिट बटन पे जो हमारा एसआरएस है उसके अकॉर्डिंग उस एसआरएस पे या जो भी बटन है उस बटन पे कौन सा फंक्शन कॉल होना है वो फंक्शंस को हमने कॉल कर दिया। अब हमारी लाइब्रेरी में पहले से ही कुछ ऑलरेडी पूरे फंक्शंस बने होंगे, जितने ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शंस बने होंगे, और हमारी लाइब्रेरी में वो फंक्शन बना हुआ नहीं है तो हम लाइब्रेरी में वो फंक्शंस बना के डालेंगे, फिर उसको लाइब्रेरी का हम इसका इस्तेमाल करेंगे, है ना। मीन्स अब एक टाइम, एक पीक टाइम ऐसा आएगा कि आपको प्रोजेक्ट बनाने के लिए कोई नया फंक्शंस इंट्रोड्यूस ही नहीं करना पड़ेगा, आपको लाइब्रेरी में कोई नया एड ऑन ही नहीं करना पड़ेगा। मीन्स हमारे पास, हम लाइब्रेरी का जब लाइब्रेरी स्टार्ट करते हैं, बुक्स लाइब्रेरी स्टार्ट करते हैं, तो स्टार्टिंग में हमारे पास कुछ बुक्स होती हैं, फिर एक टाइम ऐसा आता है कि हमारे पास लगभग हर तरह की बुक्स होती हैं जो हमारा कंज्यूमर यूज करता है या क्लाइंट यूज करता है। सेम कंसेप्ट यहाँ, यहाँ पर होगा, आपके पास फंक्शंस की लाइब्रेरीज होंगी जो वहां पर सारे जो आप कॉल करेंगे या कॉल करने वाले हैं उस तरह की सारी आपके पास फंक्शंस बनते चले आएंगे, बनते चले आएंगे, बनते चले आएंगे। एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको कोई नया फंक्शंस बनाना ही नहीं पड़ेगा, मतलब नया कोड करना ही नहीं पड़ेगा, आपको जस्ट मेथड है और मेथड पे कॉल करना, उस मेथड को कॉल करना है, उसका ऑपरेशंस कॉल करना है। सिर्फ ये तो एक इंसर्ट का कमांड हो गया। अब अपडेट वाले में भी सेम हम फंक्शंस को कॉल कर लेंगे, अपडेट के केस में भी फंक्शंस को कॉल कर लेंगे।
रिपोर्ट के केस में भी फंक्शंस को कॉल कर लेंगे। और ऐसे हर तरीके से हम फंक्शंस में हर चीज को डिवाइड करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर एक बताया था कि validate first, if validate true then उसके बाद तो हमारे पास वैलिडेशंस का हम फंक्शंस बना सकते हैं, वैलिडेशंस का फंक्शंस बना सकते हैं, ठीक है ना। अब ये एक फंक्शंस हमने है ना डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में हमने फंक्शंस को डिवाइड कर दिया, ठीक है। एक पार्ट तो ये हो गया कि हम फंक्शंस मल्टीपल लाइब्रेरी फंक्शंस की लाइब्रेरी बना सकते हैं। दूसरा एक हमारे पास हो सकता है set of functions. Set of functions मतलब एक ऐसा ऑपरेशन, एक पर्टिकुलर कोई ऑपरेशन जिसमें सेट ऑफ ऑपरेशंस हैं, सेट ऑफ फंक्शंस हैं, सेट ऑफ इनपुट्स हैं, इट्स कॉल्ड प्लग्स। कैसे? फॉर एग्जांपल जैसे पोस्ट है, पोस्ट के अंदर कैटेगरी है, प्रोडक्ट्स के अंदर कैटेगराइजेशन है, पोस्ट के अंदर कैटेगराइजेशन है, क्लाइंट्स की कैटेगरी है, हर जगह कैटेगरी कैटेगरी हमारी टेबल बार बार टेबल कैटेगरी एक फंक्शन कॉल हो रहा है कैटेगरी। फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कैटेगरी, ठीक है। कैटेगरी एक फंक्शन बार बार कॉल हो रहा है according to according to their type. Their type मतलब कैटेगरी में हमने एक आईडी कॉलम है हमारा, ठीक है, कैटेगरी नेम है, इस कैटेगरी का पेरेंट हो सकता है, ठीक है, फिर इस कैटेगरी का ऑर्डर मतलब वो लिस्ट में किस ऑर्डर पे दिखेगा, plus ID name parent order हो गया, प्लस इसका टाइप, ठीक है। अब मान लो टाइप कौन कौन से हो सकते हैं, नाम समझ में आ रहा है, कोई भी एक नाम, पेरेंट्स जो यूजर डिफाइंड होगा कि भाई उसका पेरेंट कौन सा हो सकता है, और जीरो मतलब टॉप, जीरो मतलब टॉप, अदरवाइज आईडी मतलब उस किस उसका पेरेंट, मतलब हायरार्की अगर हमें कैटेगरीज की हायरार्की बनाना, और इधर एक नंबर वैल्यू होगी, इंटीजर वैल्यू होगी जीरो टू नाइन तक या कितने भी, जिसमें हम उसकी ऑर्डरिंग बता रहे हैं कि वो लिस्ट जब भी उसकी लिस्ट डिस्प्ले होगी तो वो किस ऑर्डर में दिखेगा। एक अल्फाबेटिकल ऑर्डर होगा और एक ordered by order by prefer preference होगा। टाइप में कौन कौन सा होता है, अगर हमारा पोस्ट है, हम पोस्ट के लिए कैटेगरी यूज कर रहे हैं तो पोस्ट, E-Commerce है, E-Commerce में कैटेगरी हमारा प्रोडक्ट प्रोडक्ट एक कैटेगरी हो जाएगी। क्लाइंट्स को हम कैटेगराइजेशन कर रहे हैं तो क्लाइंट्स हमारा एक कैटेगरी हो जाएगा। सेलर के लिए अगर कैटेगरी कर रहे हैं तो टाइप हमारा एक सेलर हो जाएगा। Means according to their their वो पर्टिकुलर चीज, सेट ऑफ फंक्शंस कहाँ हमारा यूज हो रहा है। मीन्स इस पर्टिकुलर कैटेगरी का हम एक प्लग बनाएंगे जिसमें लिस्ट ऑफ कैटेगरीज दिखेगी, लिस्ट ऑफ कैटेगरीज दिखेगी, प्लस ऊपर है ना ऑर्डर सेट करने का ऑप्शन होगा। ऑर्डर्ड मतलब जहां पर हम सेट करेंगे कि ordered by ordered by ordering, ordered by preference या ऑर्डर्ड बाय अल्फाबेटिकल, और वो लिस्ट डिस्प्ले होगी। प्लस एज वेल एज हम यहाँ पर प्लस करेंगे, प्लस प्लस बटन पे क्लिक करेंगे, एक बटन होगा जिसपे इस न्यू कैटेगरी क्रिएट करने का एक ऑप्शन होगा। मतलब एक सेट ऑफ फंक्शंस, पहला कौन कौन सा, एक फंक्शन तो हो रहा है इंसर्ट, कौन कौन सा, एक हमें इंसर्ट न्यू, इंसर्ट न्यू करने का एक ऑप्शन आ रहा है। इंसर्ट न्यू में क्या होगा, ये प्लग जिस मॉड्यूल में लगा हुआ है वहां से हमें टाइप, टाइप मिल जाएगा, बाकी नाम उसको डालना है, पेरेंट सेलेक्ट करना है, ऑर्डर उसको डालना है, आईडी जनरेट होगी और लिस्ट में वो एक नया एड ऑन हो जाएगा, नया एड ऑन हो जाएगा। तो इंसर्ट फंक्शन कॉल हो रहा है, एज वेल एज इसी में हम दे सकते हैं कि पर्टिकुलर को हमें अपडेट करने का ऑप्शन दे सकते हैं, एडिट करने का ऑप्शन दे सकते हैं, यही कि उस कैटेगरी को आप एडिट कर सकते हैं। इस पर एडिट करा तो आईडी उठकर आ गई, बाकी टाइपो फिक्स्ड रहेगा, बाकी भी हमें आप है ना नाम पेरेंट्स चेंज कर सकते हैं, लिस्ट दोबारा से है ना सेलेक्ट ऑपरेशन लग के सेलेक्ट फंक्शन कॉल होके वो लिस्ट ओपन होगी, ओपन होगी डेट्स। अब हम डिलीट फंक्शन में आपको पिछले एसआरएस में भी बता चुका हूँ कि डिलीट फंक्शन कभी भी नहीं होता, मतलब उसमें इनेबल्ड और डिसेबल्ड का ऑप्शन होता है। मतलब हम एक बूल कॉलम ले लेंगे, बूल कॉलम ले लेंगे जिसके अंदर ट्रू फॉल्स होगा और हम उसको इनेबल्ड है कि नहीं है, या हम शो ले सकते हैं, शो, ठीक है, शो भी मल्टीपल बना सकते हैं कि भाई E-Commerce पे इसको शो करना है, बिलिंग में शो करना है, मल्टीपल टाइप्स ऑफ शो। अगर इफ इनेबल्ड यहाँ पर है ना सेलेक्ट में है ना फिल्टर ऑपरेशन जाएगा कि column name, column name, column name e commerce is equal to अगर इनेबल्ड हो तो है ना, column, column name billing show is equal to true हो तो यहाँ पर हम सिलेक्ट ऑपरेशन चूज कर रहे हैं। तो सिलेक्ट ऑपरेशन जब चूज करेंगे तो यहाँ पर से फंक्शंस हम कॉल कर रहे हैं, है ना, means set of functions, set of operations is called plug. इस तरीके से सेट ऑफ ऑपरेशंस हम मल्टीपल प्लग्स में डिवाइड करते चले आएंगे, डिवाइड करते चले आएंगे, बहुत सारे हमारे पास प्लग्स होंगे। मीन्स अगले प्रोजेक्ट्स में क्या होगा, जैसे एक तो कैटेगरी का फंक्शंस हो गया, अगर मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में बात करूं तो वेब पेज क्रिएट करने का एक है ना, ऑनलाइन हम पेज हमने बना लिया, वेब पेज क्रिएट करने का, पोस्ट करने का, कुछ प्रोडक्ट्स डालने का, क्लाइंट्स डालने का, तो सेम इस तरीके से हमारे पास रेडीमेड प्लग्स होंगे। हमारे पास लाइब्रेरी में रेडीमेड प्लग्स होंगे जो सेट ऑफ फंक्शंस को कॉल कर रहे हैं, सेट ऑफ मेथड्स को कॉल कर रहे हैं, सेट ऑफ जो भी चीजें एक्स वाई जेड। तो इस तरह के जब सेट ऑफ फंक्शंस को या सेट ऑफ कॉलम्स को जब हम कॉल करते हैं, इट्स कॉल्ड प्लग। अब सेट ऑफ ये जो हमारा एसआरएस के अकॉर्डिंग जब हम सॉफ्टवेयर बनाने आएंगे तो हमारे पास क्या चीज़ पहले से होगी। एसआरएस में तो हमें सिर्फ ये पता होगा कि हमें उसका इनपुट्स कौन-कौन से लेना है, मतलब हमारे पास फॉर्म्स आ जाएगा कि इनपुट्स कौन-कौन से लेना है और किस बटन पे क्या करने पे कौन सा फंक्शन कॉल होना चाहिए, ठीक है। अब हम डेवलपमेंट फेज में क्या करेंगे, Plug n Play वाले मेथड में हम क्या करेंगे, वहां पर हम उसका जीयूआई क्रिएट करेंगे।
और उसकी सी एस एस बनाएंगे, थीम बनाएंगे और उस फॉर्म्स को हम क्रिएट कर देंगे, फॉर्म्स को क्रिएट कर देंगे। अब हमें इसमें, अ, उसके एस आर एस में लिखा होगा कि भाई साहब इस पे एक सबमिट बटन होगा, ठीक है, सबमिट बटन होगा, लिस्ट का बटन होगा विद फिल्टर ऑपरेशंस के साथ, विल फिल्टर ऑप्शन ऑपरेशन के साथ, और सबमिट है, सबमिट है ना, न्यू भी हो सकता है और अपडेट भी हो सकता है, पुराने में चेंजेस, ठीक है, पुराने में चेंजेस में ही है ना इनेबल डिसेबल्ड का ऑप्शन, ऑप्शन होगा, डिलीट ऑपरेशन हम कभी भी नहीं लेते हैं, लिस्ट ऑपरेशन मतलब विद फिल्टर ऑपरेशंस के साथ, ठीक है। अब फॉर्म बन गया, बटन बन गया, बटन बन गया, इस बटन पर कौन सा फंक्शन कॉल करना है, हमें इंसर्ट बटन कॉल करना है, ठीक है। अब इटसेल्फ ये खुद में, अब ये हमारा ये ब-, बन गया तो ये एक हमारे प्लग के तौर पे बनेगा, जस्ट एक प्लग बन जाएगी और ये हमारी लाइब्रेरी में स्टोर हो जाएगी। मीन्स हम जब भी इस फंक्शंस को, हम दोबारा भी इस चीज same function set of functions को कॉल करने को, अपडेट को, इसको सेट ऑफ फंक्शंस को हम एक प्लग में सेव कर रहे हैं। जैसे अगर A S P dot net C H की बात करूं तो हम, अ, ए एस सी एक्स में हम सेव करते हैं, प्लग के तौर पे ए एस सी एक्स के तौर पे हम कॉल करते हैं, तो ये हमारा प्लग भी लाइब्रेरी में स्टोर होता जाएगा। हम फ-, जब कोई नया प्लग बनाने जाएंगे तब भी हम सेट ऑफ फंक्शंस में से लाइब्रेरीज में से कॉल करेंगे, प्लस हमारे पास प्री डिफाइंड पहले से बहुत सारे प्लग्स बनते चले आएंगे, बनते चले जाएंगे, बनते चले जाएंगे। बस हमें क्या करना है, according to, according to command, according to user selections हम उस प्लग को कॉल कर लेंगे। कैसे कॉल करेंगे, अब हम यहाँ पर प्लग, प्लग हमारा समझ में आ गया। अब प्लग को अटैच करके असेंबली करके हमें उसको जस्ट कॉल करने का एक मेथड बनाना है। कैसे, फॉर एग्जांपल एक हमने एडमिन सेक्शन बनाया, एक एडमिन सेक्शन बनाया जहां पर हमने, अ, हमने default dot A S P X को कॉल कर रहे हैं, डिफॉल्ट पेज को कॉल कर रहे हैं, और वहां ऊपर हमने एक है ना क्वेरी स्ट्रिंग दे दी, क्वेरी स्ट्रिंग दे दो या व्यू, अ, हम कौन सा व्यू करना है वो हमने उसकी कमांड दे दी। अगर एमवीसी की बात है तो व्यू कौन सा है, means default, default dot A S P X या तो क्वेरी स्ट्रिंग दे रहे होंगे कि कौन सा मेथड कॉल होगा, मतलब यूजर को एक लिस्ट ऑफ फंक्शंस खोलेंगे, लिस्ट ऑफ प्लग्स खोलेंगे। मतलब एक मैंने मॉड्यूल ले लिया, web page, web page module ले लिया, तो कौन कौन सा खुलेगा, पेज, इंक्वायरी, पोस्ट, मैगजीन, ठीक है। E-Commerce का एक मॉड्यूल ले लिया मैंने, तो कौन कौन से प्रोडक्ट्स, क्लाइंट, ठीक है। बिलिंग अकाउंटेंट का अगर मैंने ले लिया, बिलिंग अकाउंटेंट का ले लिया तो, आ, इनवॉइस, एस्टीमेट। अब इस पे क्या होगा, इस पे सेम चीज कॉल कर रहा होगा, default dot default page call कर रहा होगा, default dot A S P X, index dot P H P है, और क्वेश्चन मार्क लग के क्वेरी स्ट्रिंग लगी होगी या व्यू स्टेट लगा होगा। व्यू स्टेट इसका क्या, इसका क्या ऑप्शन होता है, जैसे हमारा W W dot A B C dot com, अब यहाँ पर A S P dot net होगा तो default dot A S P X, और पी एच पी पे बनाया होगा तो index dot P H P या default dot P H P. For example हमने यहाँ पर ले लिया index dot A S P X. अब क्वेरी स्ट्रिंग के पैरामीटर में क्या होगा, question mark C M D command is equal to product, ठीक है। और अगर view state, view state method के फॉर्म में होगा तो W W dot A B C dot com slash index slash product. अब इसमें भी फर्दर है ना हमारे पास, हम global dot S P X में या H T T P, H T T access के थ्रू हम यहाँ पर इसको फर्दर और बढ़ा सकते हैं, न्यू या व्यू, यहाँ पर भी प्रोडक्ट के साथ एक और जुड़ जाएगा and, and I D is equal to new या I D is equal to view. View तो कौन सा आईडी, अगर इस न्यू है तो वो न्यू वाला ओपन कर देगा, न्यू नहीं है न्यूमेरिक कोई आईडी है तो उस पर्टिकुलर आईडी का फॉर्म्स खोल देगा ताकि हम अपडेट फंक्शंस कॉल सा कर सकें। तो इस पे क्लिक करा, इस पे क्लिक करा, इस तरीके से हम नेविगेशंस बनाते चले जाएंगे। नेविगेशंस पे क्लिक करेंगे तो वहां पर हमारा पर्टिकुलर प्लग को जस्ट वो पर्टिकुलर जो हमारा ये मेन पेज होगा वो according to CMD, according to CMD उस प्लग को जस्ट कॉल कर रहा होगा, कुछ भी नहीं करेगा, जस्ट उस प्लग को कॉल कर देगा। उस प्लग को कॉल करने पे वो प्लग ओपन होगा, उस प्लग के अंदर वो मल्ट-, वो ऑपरेशंस को कॉल होगा। तो हमारे पास ऐसे प्लग्स भी बहुत सारे बनते चले आएंगे, बनते चले आएंगे, बनते चले आएंगे। उस प्लग्स को हमें कस्टमर की नीड के अकॉर्डिंग, जैसे इंक्वायरी है, लगभग हर कस्टमर इंक्वायरी वाला मांगेगा, लगभग हर कस्टमर है ना, हंड्रेड परसेंट कस्टमर पेज और इंक्वायरी वाला चीज़ मांगते ही मांगते हैं, पोस्ट मांगते ही हैं, वेब पेजेस क्रिएट करने का मांगते ही हैं। तो हमें यह फिर से नहीं बनाना, ये ऑलरेडी हमारे पास प्लग बना हुआ है, हमें सिर्फ एडमिन सेक्शंस में उस प्लग्स को सिर्फ कॉपी और पेस्ट करना है और प्लग को कॉल करना है, ठीक है। उस प्लग के, उस प्लग के अंदर जैसा कि मैंने फंक्शंस में कॉल कर रहा है, हम इंसर्ट मेथड कॉल कर रहे हैं, ठीक है, इंसर्ट मेथड कॉल कर रहे हैं। तो मैंने आपको बोला ना कि ट्राई कैच ब्लॉक में ही वो, जैसे यहाँ पर एरर आई तो एरर को चेक करेगा कि table not exist, table not exist, table अगर not cash आई मतलब क्या क्या एरर हैंडलिंग हो सकती है कि टेबल एग्जिस्ट ही ना हो, तो क्रिएट टेबल का ऑप्शन। तो अब हमारे पास क्रिएट टेबल की भी टेंशन नहीं है, क्योंकि जो हमने जो, जो हमने टेबल कॉल कर रहे हैं वो टेबल की टेबल यहाँ पर क्रिएट फंक्शंस की टेबल की डेफिनेशन डली होगी, अगर टेबल नंबर ये है तो ये एसक्यूएल ये टेबल क्रिएट कर दे, टेबल नंबर ये है तो ये टेबल क्रिएट कर दे। मतलब हम यहाँ पर भी फर्दर एक है ना क्रिएट टेबल का फंक्शन कॉल कर सकते हैं। क्रिएट टेबल का फंक्शन क्या कॉल करने पे वहाँ पर एसक्यूएल की पूरी एक SQL command, SQL set of SQL statements call करेगा, जिसके अंदर पूरे अपडेट टेबल की कमांड चल रही होगी। अपडेट टेबल की कमांड कैसे चल रही होगी, वहाँ पर चेक करेगा कि ये टेबल पर्टिकुलर टेबल हमारा एग्जिस्ट है कि नहीं है। If not exist then create table. हम यहाँ पर भी एक है ना कैश स्टेटमेंट में टेबल की अगर टेबल not exist की एरर आती है तो पर्टिकुलर का टेबल क्रिएट करने का हम यहाँ पर मेथड क्रिएट कर सकते हैं। मीन्स यहाँ पर प्लग को हम प्ले प्ले अटैच करके असेंबली करके जस्ट हम कॉल कर रहे हैं और हमारा डैशबोर्ड बन जाएगा। ठीक है, अब कुछ स्पेसिफिक हमें जे क्वेरीज फंक्शंस एडिशनली है ना कॉल करने होते हैं, हम उसको भी लाइब्रेरी के तौर पे ही डिजाइन करेंगे। जब भी हम कोई कोडिंग करेंगे या कोई फंक्शंस लिखेंगे वो लाइब्रेरी के तौर पे ही लिखेंगे। कभी भी हम ऐसा नहीं करेंगे कि सिर्फ उस कस्टमर के लिए हमने वो कोड लिख दिया, नहीं, उसको जब भी लिखेंगे वो उसको प्लग्स, प्लग्स के फॉर्म में ही उसको डिजाइन करेंगे, प्लग्स के फॉर्म में ही उसको बनाएंगे। प्लग क्या है? Set of functions, set of functions, set of जिसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस कुछ कॉल हो रहे हैं, कुछ ऑपरेशंस है ना चल रहा है, डेट is called plug. और प्लग्स को हम है ना यूजर्स के एडमिन में, क्लाइंट्स पे, मल्टीपल्स पे हम उसको अकॉर्डिंगली उसको कॉल कर रहे हैं। तो अकॉर्डिंगली जब कॉल कर रहे हैं, अकॉर्डिंगली हमने उसको उसका डिजाइन जो है Plug n Play को हम मेथड्स को फॉलो करते हुए हम उसका डिजाइन बनाने की कोशिश करेंगे। इस मेथड का एक एग्जाम्पल होता है, जब आप डेवलपमेंट करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग एक कॉल फंक्शंस होता है, उसका मैं आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस वाले में मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या इंफ्रास्ट्रक्चर उसका हो सकता है, कैसे हम उसको इंफ्रास्ट्रक्चर को कॉल कर रहे हैं। ठीक है, और सिर्फ एडमिन सेक्शंस पे नहीं, हम उसको टाइपो पे दोनों, दोनों तरीके से मैं आपको बताऊंगा। दोनों तरीके से मतलब क्वेरी स्ट्रिंग मेथड पे भी बता दूंगा और व्यू स्टेट वाले पे भी मेथड पे मैं आपको प्रैक्टिस वाले में बताऊंगा। तो Plug n Play में मतलब हमारे पास जब भी हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी स्टार्ट करेंगे, मतलब हमारे पास लाइब्रेरी हर हाल में होना चाहिए। लाइब्रेरी में कुछ रेडीमेड ऑलरेडी बहुत सारे फंक्शंस होने चाहिए, बहुत सारे प्लग होना चाहिए। मीन्स जब हमारे पास ऑलरेडी फंक्शंस और प्लग्स होंगे तो हमें कोई भी प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, कोई भी सॉफ्टवेयर का एप्लीकेशन बनाने के लिए, किसी भी क्लाइंट्स की एप्लीकेशन बनाने के लिए हमें जस्ट एसआरएस करना है। ठीक है, और Plug n Play के अकॉर्डिंग एसआरएस से ही हमें पता चल जाएगा कौन सी चीज कहाँ कॉल करनी है, कौन सी चीज कहाँ कॉल करनी है, हमें एसआरएस से ही पता चल जाएगा। मतलब हम उसके फंक्शंस को और प्लग्स को कॉल कर रहे हैं, सिर्फ हमें उन्हीं की कोडिंग करनी पड़ेगी जिनके हमारे पास रेडीमेड में प्लग्स नहीं है या फंक्शंस नहीं है। और उसमें भी हमें कोड नहीं करना पड़ेगा, उसका भी हमें उसका अगर हम उसका कोडिंग ढूंढेंगे तो गूगल पे ऑलरेडी आप उसका रेडीमेड बना बनाया कोड मिल जाएगा। आपको जस्ट उसको कॉपी करना है, टेस्ट करना है, टेस्टिंग करना है, एरर हैंडलिंग सोचनी है और उसको लाइब्रेरी में इंसर्ट कर देना है। मीन्स अब हमें लाइब्रेरी में इंसर्ट करने के बाद then S R S के अकॉर्डिंग वो जो हमारा डेवलपर होगा उस फंक्शंस को कॉल कर लेगा, कॉल कर लेगा। मीन्स यहाँ पर एस आर एस से ही हमको पूरा सिस्टम का, हमको Plug n Play वाली मेथड से हम पूरा सॉफ्टवेयर बनाने में क्विकली हम सॉफ्टवेयर डेवलप करने में कैपेबल हो जाएंगे। एज वेल एज हमारा जो कंसेप्ट है, जो 2020 का जो हमारा कंसेप्ट है L C N C, means पहले तो नो कोड, नो कोड मतलब आपको कोई कोड करना ही नहीं है और करना भी पड़े तो लो कोड। तो हमारे इस कंसेप्ट में Plug n Play के कंसेप्ट में क्या होगा, नो कोड फंक्शंस तो आ, आ गया, लो कोड कौन सा हो गया कि हमें भाई जी यू आई लिखना पड़ रहा है, हमें उसके इनपुट्स फॉर्म लिखने पड़ रहे हैं। आ, और अगर मैं और एडवांस की बात करूं तो लाइब्रेरी में ऐसे ऐसे भी फंक्शंस आ चुके हैं, जैसे अगर मेरे को फॉर्म्स बनाना है, फॉर्म्स बनाने के लिए मैं drag and drop application Visual Studio use कर लूंगा, मतलब मुझे इसके लिए कोई भी कोड इसके लिए भी नहीं लिखना पड़ रहा, ठीक है। अब सी एस एस के लिए कस्टमर की नीड के अकॉर्डिंग कोई मुझे यूजर इंटरफेस बनाना है, है ना, उसका जो भी फ्लो बनाना है, तो फ्लो के लिए भी मैं है ना कोई स्टूडियो या तो मैं खुद का बना लूंगा या फिर स्टूडियो में इस्तेमाल कर लूंगा, जहां पर मैं सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप से बिना कोडिंग के मैं वहां पर अपना फ्लो भी बना रहा हूं। तो जब फ्लो बना रहा हूं, मैं इनपुट्स फॉर्म है ना ड्रैग एंड ड्रॉप से बना रहा हूं, तो मेरी कोडिंग हो ही नहीं रही है। और किस पर्टिकुलर पे मेरे को क्या कॉल करना है, कौन सा फंक्शंस कॉल करना है, वो मैं सिर्फ उस सबमिट बटन पे एक फंक्शंस कॉल करने की पैरामीटर पास करके फंक्शंस को कॉल कर रहा हूँ, नथिंग एल्स, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। It means कि हमारे पास जो हम नो कोड के जो मेथड है वो प्लस अगर करना भी पड़ा तो बहुत मामूली सा, मतलब अगर हमारे पास वो फंक्शंस नहीं है तो न-, और या फिर जो थोड़ी बहुत हमसे फंक्शंस कॉल ने, कल कर, कर, फंक्शंस को कॉल करने के लिए या प्लग को कॉल करने के लिए हम जो थोड़ी बहुत कोडिंग लिख रहे हैं वो, इसके अलावा कुछ भी हम कोडिंग नहीं कर रहे हैं। मींस एनसीएनसी फंक्शंस को हम टोटल फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। अब एसआरएस से ही हमने पूरा सिस्टम हमने पूरा बना लिया, पूरा सिस्टम हमने ले लिया, है ना। और सीएसएस भी जो है कस्टमर के अकॉर्डिंग हमारे पास थीम बनाने का भी हमने है ना उसके लिए एक स्टूडियो ले लिया, या फिर है ना आ, कोई एक टूल अपने लिए खुद का बना लिया। मीन्स हमने कस्टमर को क्विकली हमने उस सॉफ्टवेयर को डिलीवर्ड कर दिया। अब इसके हमें क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे, इस तरह के Plug n Play के हमें क्या-क्या बेनिफिट होंगे, क्या-क्या बेनिफिट्स आपके माइंड में आना शुरू हो जाएगा, क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। सबसे पहला, हम Plug n Play, हमारी लाइब्रेरी में फंक्शंस पहले से बना हुआ है और प्लग्स पहले से बना हुआ है, इसका मतलब हम सिर्फ फॉर्म्स का जीयूआई डिजाइन कर रहे हैं और फंक्शंस को कॉल कर रहे हैं। It means हमारा जो भी कोड होगा या जो भी सॉफ्टवेयर होगा वो बहुत क्विकली डेवलप्ड होगा, क्विक डेवलपमेंट होगा, बहुत फास्ट डेवलपमेंट होगा।
ठीक है। सेकंड क्या हो सकता है, बहुत क्विकली डेवलप्ड हो रहा है और फंक्शंस ऑलरेडी हमारे टेस्टेड हैं, बहुत ज़्यादा टेस्ट करने के बाद ही हम उसको लाइब्रेरी में डालेंगे, ऑलरेडी टेस्टेड है, मतलब हम यहाँ पर सिर्फ फॉर्म्स के अकॉर्डिंग उस ऑटोमेटिक फंक्शंस को जस्ट कॉल कर रहे हैं, जस्ट कॉल कर रहे हैं मतलब जो है वो उसमें एरर फ्री होगा, एरर आने का चांस उसमें ना के बराबर है, क्योंकि ऑलरेडी हमने जो वहाँ पर फंक्शंस डाला हुआ है वो ऑलरेडी टेस्टेड है, मीन्स एरर फ्री होगा। हमें नील टेस्टिंग करनी पड़ेगी, हमें टेस्टिंग नहीं करनी पड़ेगी। टेस्टिंग हमें कहाँ करनी पड़ेगी, सिर्फ इतने में टेस्टिंग करनी पड़ेगी कि हमने पूरा पैरामीटर्स को कॉल किया है, मतलब ऐसा तो नहीं कि कोई हमने एक आध इनपुट्स को कॉल करने भूल गए। उसके लिए भी आदमी फंक्शन बना लेता है, उसके लिए भी फंक्शन बना लेता है कि भाई साहब आप तो है ना मैंने डाल दी है, वो खुद ही है ना फंक्शंस के पैरामीटर्स को खुद ही उसका ऑब्जेक्ट बना के खुद ही कॉल कर दे, वो टेंशन ही नहीं पाले कि भाई साहब है ना, अ, what is that, वो लोड ही ना ले। ठीक है, उसके लिए भी बना दिया, उसके लिए भी फंक्शन बना दिया, मतलब है ना हमें टेस्टिंग, नील टेस्टिंग की जरूरत पड़ेगी। अब टेस्टिंग सिर्फ कितनी होगी कि यूजर्स के इनपुट्स डालने पे वैलिडेशन, वैलिडेशंस का भी वो बना दिया, मतलब वहां पर गलत रॉन्ग इनपुट्स होगा ही नहीं, रॉन्ग इनपुट्स होगा ही नहीं। लोग इस लेवल तक पहुंच गए हैं कि रॉन्ग इनपुट्स तो टेस्ट चेकिंग तो टेस्ट, टेस्टिंग का तो ऑलरेडी उन्होंने मेथड्स बना के रखा हुआ है, एज वेल एज वहां पर इंफॉर्मेशन हेल्प भी अकॉर्डिंगली उसके, अ, इनपुट्स फॉर्म के इन, अ, पर्टिकुलर इनपुट्स के अकॉर्डिंग वहां पर हेल्प आइकन बन के आ जाता है, जो दिखाता है कि यहाँ पर आप मैक्सिमम इतना कैरेक्टर्स डाल सकते हैं, यहाँ पर इंटीजर डलेगा, यहाँ फ्लोट डलेगा, यहाँ डेसिमल डलेगा, यहाँ स्ट्रिंग डलेगा, यहाँ वर्कर्स डल सकता है, इतने कैरेक्टर्स की लिमिट है, इतने इंटीजर्स की लिमिट है। इस तरीके से वहाँ उन्होंने ऑलरेडी डाल के रखा हुआ है। Means validations, validations proper validations automatic generate होके आ रहा है, मतलब प्रॉपर वैलिडेशंस हम इस फंक्शंस में Plug n Play में हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, और क्या बेनिफिट हो सकते हैं, क्या हमें Plug n Play से क्या होगा, एक तो हमारा क्विकली डेवलपमेंट हो रहा है, हम एरर फ्री है क्योंकि ऑलरेडी जहाँ पर जो हम फंक्शंस को और प्लग्स को जो अटैच कर रहे हैं वो ऑलरेडी टेस्टेड, टेस्ट होने के बाद ही लाइब्रेरी के अंदर आए, मतलब हमें उनको जस्ट कॉल कर रहे हैं, एरर फ्री है। टेस्टिंग की हमको कम से कम जरूरत पड़ रही है। टेस्टिंग की अब क्या जरूरत पड़ेगी, अब हम कस्टम के, कस्टमर के रिकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग उसको चलाने की सिर्फ कॉल करेंगे। अब माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि हमारे पास वो लाइब्रेरी में है, रिपोर्ट से हमें एसक्यूएल की क्वेरीज है, मतलब हमें एसक्यूएल की क्वेरीज तो लिखनी पड़ेगी, एसक्यूएल की क्वेरी लिखनी पड़ेगी। लेकिन आज की डेट में भी अगर मैं बात करूं एलसीएनसी फंक्शंस के अंदर, मतलब लोगों ने अपना एसक्यूएल स्टेटमेंट बनाने का डेवलपर भी बना लिया है, जहां पर वो एक स्टूडियो का स्टूडियो यूज करते हैं और एसक्यूएल की क्वेरी जनरेट कर लेते हैं अकॉर्डिंगली कि भाई टेबल नंबर वन का कॉलम का उठा के इससे माइनस करके, इससे प्लस करके, इससे मल्टीप्लाई करके ये कर दे।
सिंपल सा मेथड्स कॉल करने लगे और इस रो के साथ ये दिखाए, इस रो के साथ, मतलब वो भी स्टूडियो वर्क में आ गया। मतलब एसक्यूएल की क्वेरी भी अब वो लोग नहीं लिखते हैं, बहुत रेयरली लिखते हैं, बहुत मामूली सा लिखते हैं। मीन्स हम इंसर्ट की कोई क्वेरी नहीं लिख रहे हैं, वो ऑलरेडी है ना फंक्शंस में लिखा हुआ है। अपडेट की कहीं भी हम कोई क्वेरी नहीं लिख रहे हैं, सेलेक्ट ऑपरेशंस की हम कोई क्वेरी नहीं लिख रहे हैं, फिल्टर्स के लिए कोई क्वेरी नहीं लिख रहे हैं। बहुत रेयरली थोड़े बहुत अगर क्वेरीज स्ट्रॉन्ग लेवल की कोई क्वेरी आ गई तो लिख रहे हैं, लेकिन वो इटसेल्फ वो लाइब्रेरी में आ गई। मीन्स अब हमें उस तरह की क्वेरी दोबारा नहीं लिखनी पड़ेगी और वह हम कॉमनली लिखते हैं कि वो हर ज़्यादातर प्रोजेक्ट्स में वो फिट बैठे। ठीक है, अब एसक्यूएल डेवलपमेंट पूरा एसक्यूएल की क्वेरीज हम बहुत मामूली सी उसमें भी लिख रहे हैं, मतलब नो कोड और थोड़ा बहुत लिखना पड़ा तो लो कोड। और क्या फायदे हो सकते हैं इस, इस तरह के मेथड्स में? क्लियर फ्लो ऑफ जो फ्लो होता है वो क्लियर होता है। जो टोटल जो यूजर्स का फ्लो होगा, जो यूजर इंटरफेस का जो यूजर्स का स्टार्ट एंड, मतलब लॉगिन करा, डैशबोर्ड खुला, डैशबोर्ड के बाद कौन-कौन से फॉर्म्स हैं, फीचर्स हैं, फंक्शंस हैं, उसका जो फ्लो होता है वो एग्जैक्टली क्लियर होता है, यूजर डिफाइंड होता है, मतलब प्रॉपर होता है। हम मतलब फ्लो कह सकते हैं प्लस यूजर फ्रेंडली कह सकते हैं। प्लस इसका क्या फायदा है, हमें बहुत ज्यादा आर्किटेक्चर या सिस्टम डिजाइन नहीं करना पड़ता है। सिस्टम डिजाइन मतलब सिस्टम डिजाइन या आर्किटेक्चर हमें बहुत ज्यादा नहीं करना पड़ता है। तो ये एक तरह की मेथड है जो plug and play method use होता है, जिसके अंदर सिस्टम डिजाइन से ही, एसआरएस से ही हम सिस्टम डिजाइन बना लेते हैं कि कहाँ पर कौन-कौन से फॉर्म्स होंगे, किस बटन पे क्लिक करने पे कौन सा हमारा रेडीमेड फंक्शन जस्ट कॉल होगा, हम उसके फंक्शंस बना नहीं रहे हैं, जस्ट रेडीमेड फंक्शंस कॉल होगा, या कोई भी रिपोर्ट से तो उस पर कौन सा हमारा रेडीमेड फंक्शन जस्ट कॉल होगा। ठीक है, हम Plug n Play को ज़्यादा प्रेफर करते हैं आज के डेट में भी Plug n Play ज़्यादा प्रेफर होती है। आज के डेट में जितने भी और भी बहुत सारे ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जो चल रहे हैं वो Plug n Play पे ही चल रहे हैं। जैसे आपने एक वर्डप्रेस सुना होगा, WordPress total plug and play है। उसके बाद आपने जुमला सुना होगा, ये टोटल वर्डप्रेस है। कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम एक आता है, ओपन जर्नल सिस्टम आपने सुना होगा, ओजेएस, ये टोटल Plug n Play है। तो इस तरह के कोई भी आप सॉफ्टवेयर देखेंगे, कोई भी बड़े प्रोजेक्ट्स को देखेंगे, वो Plug n Play मेथड पे ही वो ज़्यादा सक्सेस हुए हैं। क्यों? क्योंकि मान लीजिए कि चलते हुए एप्लीकेशन में, चलती हुई एप्लीकेशन हमारा ऑलरेडी वो प्रोजेक्ट रन कर रहा है, अब हमें अभी हमारा मान लो कि उसका यूआई, जो यूआई का हम फ्रेमवर्क है वो बूटस्ट्रैप थ्री यूज कर रहे हैं, लेकिन अब हम बूटस्ट्रैप फोर आ गया, तो हम क्या करेंगे, एक एक प्लग को, एक एक प्लग को हम अपनी लाइब्रेरी को अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद क्या होगा, हमारी लाइब्रेरी अपडेट होने के बाद अब हमें जस्ट जो फंक्शंस की जो लाइब्रेरी है वो और जो हमारा प्लग्स का जो हमारा ऑलरेडी रेडीमेड जो यूज्ड है वो सिर्फ हम इसको वन बाय वन भी हम उसको अपडेट कर सकते हैं या एक जगह अपडेट करके जस्ट रिप्लेस कर सकते हैं। मतलब उसका हमें यूजर यूआई इंटरफेस चेंज करना हमारे लिए बहुत ईजी है। इसके अलावा और क्या बेनिफिट है, यूआई हम चेंज कर सकते हैं बहुत ईजिली।
यूआई फ्रेमवर्क हम उसका चेंज करना बहुत इजीली पॉसिबल है। सेकंड, मान लीजिए कोई पर्टिकुलर जगह पे हम मान लीजिए कोई प्रॉपर वैलिडेशन हमारा यूज नहीं हो पा रहा है, कोई पर्टिकुलर सेगमेंट में कोई हमारी एरर आई, तो सिर्फ वही प्लग जो उस प्लग में जो एरर होगी सिर्फ हमें उसी को ही टेस्ट करने की और रीडेवलपमेंट करने की जरूरत पड़ेगी। मीन्स उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेरी चल रही होगी, उससे रिलेटेड कोई क्वेरी हो चल रही होगी, तो वहां पर ही हम उसको रिपेयर क्वेरी कॉल कर लेंगे। मीन्स यहाँ पर हमें प्रॉपर एरर हैंडलिंग या प्रॉपर हमें उसको हैंडलिंग हमको प्रॉपर करनी पड़ेगी, Plug n Play में हैंडलिंग करनी पड़ेगी। तो ये हमारा एक एडवांटेजेस भी हो जाता है कि हमें सिर्फ उस पर्टिकुलर में सेगमेंट में काम करना पड़ेगा, पूरा प्रोजेक्ट ओपन करके नहीं बैठना है, हमें सिर्फ उस प्लग्स को रिपेयर करना है। प्लस यही इसका ड्रॉबैक भी है कि हमें उसको उससे रिलेटेड जो भी, अ, उससे रिलेटेड और दूसरे प्लग्स में जो, अ, इंटरलिंकिंग हो रही है, कम्युनिकेशंस हो रहा है, उसके अंदर हमें उसको प्रॉपर उसकी हैंडलिंग करनी पड़ेगी ताकि उससे रिलेटेड जितने भी जो ऑब्जेक्ट्स कॉल हो रहे हैं उसमें डैमेज ना हो, उसमें डैमेज नहीं होना चाहिए। ठीक है, या हमने कॉलम नेम चेंज कर दिया, कॉलम डिलीट कर दिया, कॉलम का नाम चेंज कर दिया, कोई नया कॉलम डाल दिया। नया कॉलम डालने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई एग्जिस्टिंग कॉलम में कोई हमने चेंजेस करा तो हमें उससे उस, उस पर्टिकुलर प्लग को कितनी जगह पे कॉल किया गया है, हमें उसको कॉल जहां जहां हो रहा होगा वहां पर हमको उसको जाके चेक करना पड़ेगा कि जैसे नया कॉलम ऐड करना है तो हमें उधर जो इस प्लग को कॉल कर रहा होगा वहां जाके उसके, उसके, उसके पैरामीटर को हमको ऐड ऑन करना पड़ेगा, उसको एडिट करना पड़ेगा, लेकिन सिर्फ उतने सेगमेंट में, जस्ट उतने सेगमेंट में, हमें पूरा प्रोजेक्ट ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, मतलब हम पर्टिकुलर प्लग को ही रिपेयर करेंगे, पूरा प्रोजेक्ट ओपन करने की जरूरत नहीं है। और क्या बेनिफिट हो सकता है Plug n Play का? Plug n Play का क्विक डेवलपमेंट है। Plug n Play का एक और बेनिफिट है, आप जैसे अगर हमें 5 लाख प्लग्स हमें बनाना है या 5 लाख उसके अंदर मॉड्यूल्स, 5 लाख हमें उसमें प्लग्स अगर डेवलप करना है, आ, कुछ रेडीमेड प्लग्स होंगे, रेडीमेड को अ-, अलावा हमें प्लग्स बनाना है, यूआई बनाना है, सीएसएस बनाना है, तो हम Plug n Play के अंदर हम इस 5 लाख को 1000 लोगों में भी अगर बांटना चाहें तो आराम से बांट देंगे। 1000 लोगों में मतलब एक आदमी दिन भर में पा-, या एक आदमी 500 प्लग्स बनाएगा, या 1000 नहीं आप 10,000 में कर दो तो एक आदमी पांच प्लग, 50 प्लग बनाएगा। ठीक है, तो अब क्या होगा इस, इस केस में क्या है, इस केस में आप टीम वर्क करा सकते हैं, कितने लोगों में भी आप प्रोजेक्ट्स को डिवाइड कर सकते हैं, एज वेल एज कितने लोगों में भी डिवाइड कर रहे हैं, प्लस जो हमारी लाइब्रेरी में, अ, अ, पर्टिकुलर कोई प्लग नहीं है उसका डेवलपमेंट साइमल्टेनियसली भी चल सकता है, वो बाद में आखिर में उसका प्लग कॉल हो जाएगा।
इस तरीके से ये एक Plug n Play का कंप्लीट एक मेथड होता है जिसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों मैंने आपसे शेयर कर दिया है। और आज के करंट 2020 के एरर में, एरा में low code no code low code को अगर फॉलो करते हुए Plug n Play पे बनाया गया System Design या आर्किटेक्चर सबसे सक्सेसफुल सक्सेसफुल मेथड है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की, सबसे स्ट्रांग और सबसे सक्सेसफुल मेथड है। सबसे फर्स्ट तो ये है कि आपकी रिक्वायरमेंट गैदरिंग के तुरंत बाद आपको एक तुरंत आपको ये पता चल जाएगा कि मुझे कौन सी चीज़ कहाँ पर कॉल करना है। आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको जस्ट एडमिन सेक्शन में उस पैरामीटर के अकॉर्डिंग आपको जस्ट प्लग को कॉल करना है, उस प्लग में प्लग पैरामीटर या मेथड्स के अकॉर्डिंग उस मेथड्स को पैरामीटर पास करके कॉल करना है और उधर से वह है कि सक्सेस रिटर्न आ रहा है, एज वेल एज उस फंक्शन में ट्राई कैच ब्लॉक बना हुआ है प्रॉपर एरर हैंडलिंग के लिए। और वहीं पर अगर हमारा है ना फेलुअर है या इंटरनेट कनेक्शन फेलुअर है तो कुछ टाइम का वेट करके फिर से सेम फंक्शंस को कॉल कर सकता है, सेम फंक्शंस को कॉल कर सकता है। मतलब हमारा वहाँ पर जो कनेक्टिविटी की अगर प्रॉब्लम है, सिस्टम की अगर प्रॉब्लम है, तो हमारे पास वहाँ पर सक्सेस का कंटिन्यूटी वहाँ पर बनी रहती है, ठीक है। और एज वेल एज हम सिर्फ एक ही जगह कॉल नहीं करते कि हमने सर्वर एंड के प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में सिर्फ टोटल हम उसको Plug n Play कर रहे हैं, हम फ्रंट एंड की प्रोग्रामिंग में भी उसको टोटल Plug n Play पे ही मेथड्स को कॉल करेंगे। इसी में मैं एक और Plug n Play में ही और अपग्रेडेड वर्जन जो चल रहा है, अपग्रेडेड वर्जन क्या है, उसमें लोग है ना और आगे पहुँच गए हैं कि low code low code NC code LCNC को फॉलो करते हुए वो एक स्टेप और अहेड हो चुके हैं और आगे बढ़ चुके हैं। वो क्या कंसेप्ट है? वो कंसेप्ट ये है कि वो सिर्फ कॉलम्स नेम डिफाइन करते हैं और उनके टाइप डिफाइन करते हैं, बाकी सारी चीजें ऑटोमेटिक होती हैं। उनके फॉर्म्स भी ऑटोमेटिक बनते हैं, उनके फॉर्म्स के फंक्शंस भी ऑटोमेटिक कॉल होते हैं। मींस प्लग ऑटोमेटिक डेवलप्ड होता है। फॉर एग्जांपल कि मैं यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट दूं, ऑब्जेक्ट दिया, ऑब्जेक्ट का नाम दे दिया टीबीएल, टेबल नेम स्टूडेंट, और यहाँ पर आ, मैं ऑब्जेक्ट बनाता जा रहा हूँ कि मीन्स पहला कॉलम नेम मीन्स आईडी, आईडी में लिख दिया मैंने ऑटो, और या फिर है ना मैं यहाँ पर टेबल स्ट्रक्चर डिजाइन करने की मैंने क्वेरी लिख दी, टेबल टेबल क्रिएट करने की क्वेरी लिख दी। तो टेबल क्रिएट करने की क्वेरी से वो सेल्फ निकाल लेंगे, as well as table create कर दी और हर एक के आगे लास्ट में लिख दिया कि ये किस टाइप का है, मतलब इसमें क्या चीज सेव करना है। मीन्स मैंने दे दी कैटेगरी, तो अब उसका यहाँ पर कैटेगरी वाला फंक्शंस या टेबल जो है ऑटोमेटिक कॉल होके वहां पर लग जाएगा। मैंने वहां पर यहाँ पर दे दिया यूनिट, तो ऑटोमेटिक यूनिट वाला जो भी प्लग्स होगा वहां पर आके अटैच हो जाएगा। मीन्स इस लेवल तक पहुंच गए हैं कि मैं यहाँ पर सिर्फ ऑब्जेक्ट बना के, मतलब अगर मेरे फॉर्म्स में टेन इनपुट्स हैं।
तो टेन इनपुट्स मतलब दस लाइन का कोड लिख के ऑटोमेटिक मैं फॉर्म डेवलप करवा रहा हूँ, प्लग बनवा रहा हूँ और उस प्लग्स में जो फंक्शन है, रेडीमेड फंक्शन है, वो ऑलरेडी कॉल करा रहा हूँ। बस मुझे स्पेशल काइंड अगर कोई फंक्शंस की जरूरत है तो मुझे सिर्फ उसकी डी उसका कोड बना के अटैच करके और लाइब्रेरी से मैं उसको सिर्फ जस्ट कॉल करवा रहा हूँ। या हमें बाद में कोई एक टाइप नया इंट्रोड्यूस हुआ तो वहां पर मैं कोई नए टाइप का कोई इंट्रोड्यूस करके वहां पर कोडिंग में अमेंडमेंट कर दे रहा हूँ। डेट एंड टाइम है तो क्या होगा, कौन सा इनपुट्स बनेगा, सेक्शंस अगर है तो सेक्शंस में कौन सा इनपुट टाइप बनेगा, सेट ऑफ फंक्शंस कौन से बनेंगे, इसका मैं एग्जांपल दिखाऊंगा मैं आपको। तो इस लेवल पे भी लोग पहुंच चुके हैं। मतलब अगर क्लाइंट ने बोला है कि मेरा भाई इतना बड़ा बड़ा सॉफ्टवेयर है तो वहां पर हमें सिर्फ एसआरएस में टाइम लगेगा, जस्ट एसआरएस में टाइम लगेगा। मींस हमें ना ही उसके System Design में टाइम लगना है, ना ही उसकी कोई तरह की कोडिंग में कोई टाइम लगना है। नो कोड में वो पूरा प्रोडक्ट डेवलप्ड होके आप सॉफ्टवेयर को तुरंत आप सॉफ्टवेयर को जल्द से जल्द डिलीवर करने के लिए कैपेबिलिटी आ जाएगी। एज वेल एज हमें टेस्टिंग, उसमें टेस्टिंग और यूजर एंड की टेस्टिंग, जो दोनों टेस्टिंग जो होती है, यूजर एंड की testing, black box testing, white box testing, दोनों ही टेस्टिंग आपकी साइमल्टेनियसली स्टार्ट हो जाएगी। आपको कोडिंग टेस्ट, कोड टेस्टिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी। इंस्टॉलेशन के टाइम पे एक टेस्टिंग जरूरत पड़ती है इंस्टॉलेशन के टाइम पे, जहां पर हम उसके सॉफ्टवेयर का CPU load, CPU load, RAM load और कनेक्टिविटी लोड, हमें ये टेस्टिंग की जरूरत पड़ती है बस। इसके अलावा कोई कनेक्टिविटी, कोई टेस्टिंग की जरूरत नहीं पड़ती। सीपीयू लोड क्या होता है कि एप्लीकेशंस को कितने सीपीयूज को हमें लगा के उसको देना है, कितने क्लाइंट्स आ सकते हैं, कितने यूजर्स ऑनलाइन रहेंगे, तो सीपीयू लोड कितना लगना है, रैम लोड कितना लगना है, कनेक्टिविटी लोड कितना लगना है, ये सिर्फ कैलकुलेट होके वहां पर सर्वर का इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है। ये भी इंस्टॉलेशन का टाइम पे, मतलब हमें सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में ना ही हम कोई कोड कर रहे हैं, ना ही हम किसी तरह का स्पेसिफिक कोई डिजाइन बना रहे हैं, बहुत बड़ा कोई डिजाइन बना रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो Plug n Play method ये इंट्रोड्यूस करती है। इसके डिटेल के लिए, ट्रेनिंग के लिए मैं इसका स्पेशल प्रोग्राम बाद में चालू करूंगा कि हम इसके अंदर क्या कर रहे हैं। और साथ ही साथ एक, एक चैप्टर ऐसा भी चालू करूंगा जिसके अंदर हम सिर्फ सिर्फ और सिर्फ लाइब्रेरी बनाना देखेंगे कि हम लाइब्रेरी बना कौन रहे हैं और लाइब्रेरी के अंदर कौन-कौन से स्पेसिफिक मेथड्स होने चाहिए, और वो कंटिन्यूसली वो चैप्टर हमारा चलता रहेगा। इस Plug n Play के टॉपिक में बस इतना ही। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस का अलर्ट्स मिल सके। बे, बेल आइकन प्रेस कर दें, अलर्ट्स के लिए बेल आइकन प्रेस कर दें। और कोई टॉपिक में कोई कंफ्यूजन हो या कुछ प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट्स करके मुझे आप बता सकते हैं, उसका रिजॉल्यूशन मैं कमेंट्स के थ्रू या आपको कम्युनिकेशन करके, वन टू वन कम्युनिकेशंस करके भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा।
और इस, इसी में कोई एड ऑन चाहिए या स्पेसिफिक कोई प्लगइन्स के लिए डेवलपमेंट कराना है तो आप मुझे उसके लिए भी बता सकते हैं, मैं उसमें हेल्प कर दूंगा आपको। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.